हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ guys pTron Force X double one Bluetooth calling fitness smart watch का, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो बॉक्स है कुछ इस तरीके का आप लोगों को देखने को मिल जाएगा गाइस। तो बॉक्स का जो क्वालिटी है वो ठीक ठाक है। यहाँ पर जो है आपको हमने अभी इसको ख़रीदा है गाइस, ये अभी आया है तो अभी हम इसको अनबॉक्सिंग वीडियो बनाएंगे गाइस। तो यहाँ पर बॉक्स को खोलने से पहले सबसे पहले मैं हम जो है आप लोगों को बाहर के कुछ फीचर्स दिखाएंगे गाइस। देख सकते हैं बहुत सारे फीचर्स यहाँ पर दिए गए हैं, बाहर के फीचर्स देखेंगे। उसके बाद यहाँ पर स्मार्ट वॉच में जो है आप लोगों को फीचर्स मिलेंगे कि नहीं ये भी आप लोगों को मैं दिखा दूंगा। उसके बाद यहाँ पर जो क्वालिटी है वो कैसा है ये भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। बॉक्स के अंदर क्या क्या मिलेगा ये भी दिखाऊंगा। तो यहाँ पर कनेक्टिविटी का भी वीडियो हम लाएंगे गाइस, कैसे कनेक्ट करेंगे, कैसे इस वॉच को यूज़ करेंगे। तो इसलिए गाइस इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो बॉक्स को खोलने से पहले सबसे पहले अगर आप लोग बैक साइड में देखेंगे बॉक्स के, तो यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे यहाँ पर फीचर्स देखने को मिलेंगे। जैसे कि इस वॉच का जो रेजुलेशन है वो two two forty into two eighty P X का है। उसके बाद जो कनेक्टिविटी है ब्लूटूथ का वर्जन यहाँ पर फाइव पॉइंट ओ देखने को मिल जाएगा। जो वायरलेस रेंज है गाइस इसका वो टेन मीटर्स तक है, देख सकते हो वायरलेस रेंज टेन मीटर। उसके बाद वर्किंग टाइम जो है वो फाइव टू सेवन डेज़ यहाँ पर ये आराम से चल जाएगा गाइस। यहाँ पर फाइव टू सेवन मतलब फाइव डेज़ ही आप लोग पकड़ के रखना होगा, ठीक है, फाइव डेज़ ही आराम से चल जाएगा। उसके बाद स्टैंड बाय टाइम जो है वो दस से पंद्रह दिन तक है स्टैंड बाय टाइम। उसके बाद charging time three hour, three hours तक आप लोगों को इसको चार्ज देना होगा तभी ये फुल चार्ज होगा। उसके बाद ये जो स्मार्ट वॉच है किससे मतलब एंड्रॉयड वर्जन किस किस के साथ ये कंपेटिबिलिटी है ये भी देख लीजिए, four point four and above. iOS जो है वो नाइन पॉइंट ओ एंड एबव, ठीक है गाइस। फोर पॉइंट फोर से ऊपर से ऊपर जितने भी एंड्रॉयड वर्जन है वो सब में ये सपोर्ट कर लेगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो वन पॉइंट सेवन इंच का एच डी कलर डिस्प्ले देखने को मिलेगा। वन पॉइंट सेवन इंच का यहाँ पर एच डी कलर डिस्प्ले देखने को मिलेगा गाइस। उसके बाद यहाँ पर फुल टच कंट्रोल देखने को मिलेगा, आप लोग स्क्रीन को टच कर पाओगे एकदम। उसके बाद यहाँ पर एक full calling built in mic and loud speaker, यहाँ पर जो है आप लोगों को कॉलिंग के लिए यहाँ पर माइक एंड लाउड स्पीकर भी यहाँ पर दिए गए हैं। उसके बाद कस्टमाइजेबल वॉच फेसेस है गाइस, यहाँ पर जो वॉच का जो वॉलपेपर है वो भी आप लोग चेंज कर पाओगे। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं smart notification with vibration alert भी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। उसके बाद heart rate monitor and sleep monitor भी इसमें दिया गया, आप लोग हार्ट रेट को जो है Monitor कर सकते हो। उसके बाद स्पोर्ट मोड है एंड एक्टिविटी ट्रैकर्स भी यहाँ पर है। I P sixty eight dust and dirt and water proof भी इसको दिया गया है, ठीक है गाइस। यहाँ पर जो है धूल मिट्टी से इसको यहाँ पर से प्रूफ रखने के लिए यहाँ पर I T sixty eight I P sixty eight भी दिया गया है। तो यहाँ पर ये सब फीचर जो है इस बॉक्स में लिखा हुआ है गाइस, तो असलियत में क्या है इसको खोलने से पता चलेगा अभी। तो चलिए इसको खोल लेते हैं, अनबॉक्सिंग कर लेते हैं इसका।
तो देख सकते हैं बॉक्स के अंदर जो वॉच है कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा गाइस। आप लोग इसको जो है यहाँ पर से ही निकाल सकते हो और उसके बाद यहाँ पर इसको हम साइड में रख देते हैं। और अंदर देख सकते हैं आप लोगों को एक यूज़र मैनुअल देखने को मिलेगा और एक केबल देखने को मिल जाएगा। तो इसको भी हम साइड में रख देते हैं। और केबल को आप लोग देख सकते हैं, केबल जो है यहाँ पर आप लोगों को कुछ अलग टाइप का केबल देखने को मिलेगा। आप लोगों को इसको जो है इस केबल से आप लोगों को इस वॉच को चार्ज करना पड़ेगा। बैक साइड में देख सकते हैं यहाँ पर चार्ज में लगाने के लिए यहाँ पर आप लोगों को पोर्ट भी देखने को मिलेगा। देख सकते हैं यहाँ पर दो पोर्ट है। तो ये मैग्नेटिक है, इसको आप लोग यहाँ पर से छोड़ देने से ही ये ऑटोमेटिकली चिपक जाएगा। देख सकते हैं ये मैग्नेटिक है, ऑटोमेटिकली लग जाता है। तो इसको हम साइड में रख देते हैं और कुछ भी नहीं है। तो अभी हम सीधा अपने वॉच को जो है ऑन करके देखते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं वॉच जो है कुछ इस तरीके का आप लोगों को मिलेगा। तो इसको हम खोल लेते हैं पहले। तो देख सकते हैं जो क्वालिटी है वो ठीक ठाक है। यहाँ पर आप लोगों को एक डिस्प्ले देखने को मिलेगा। उसके बाद बैक साइड में देख सकते हैं यहाँ पर चार्जिंग लगाने के लिए यहाँ पर चार्जिंग पोर्ट है और यहाँ पर कुछ सेंसर्स भी दिए गए हैं आप लोगों का हार्ट रेट Monitor करने के लिए। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं तो स्ट्रैप का क्वालिटी है वो बहुत ही अच्छा है, मतलब ठीक ठाक है यहाँ पर स्ट्रैप का क्वालिटी। तो यहाँ पर जो है आप लोगों को यहाँ पर यूज़ करने में बहुत ही मज़ा आएगा गाइस ये वॉच। तो इसको मैंने पहले से ऑन करके रखा है गाइस, मैंने यूज़ किया था इसको मतलब चेक करने के लिए, तो इसलिए ये ऑन ही है, ठीक है। ऑन करने के लिए आप लोगों को सिर्फ इस पावर बटन में जो है लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करते ही वॉच जो है वो ऑन हो जाएगा। ऑन होने के बाद यहाँ पर आप लोग कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा गाइस। तो यहाँ पर देख सकते हैं एकदम फ़ोन की जैसा ही है। अगर आप लोग जो है लेफ़्ट साइड में स्वाइप करोगे तो यहाँ पर आप लोग जो है फ़ोन के जैसे आप लोगों को यहाँ पर मेनू देखने को मिलेगा। देख सकते हैं गाइस यहाँ पर मेनू यहाँ पर कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। ईजी टू यूज़ है गाइस, इतना यहाँ पर आप लोगों को हार्ड वर्क करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप लोग इस तरफ जाओगे मतलब राइट राइट में स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर कॉल करने के लिए ऑप्शन आएंगे, ब्लूटूथ ऑप्शन आएगा, उसके बाद यहाँ पर स्टेप्स आएंगे, स्लीप आएंगे, हार्ट रेट, बीपी, यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन जो यहाँ पर आते ही रहेंगे, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर अभी तक जो हमने इसको ब्लूटूथ के साथ कनेक्ट नहीं किया तो इसमें ब्लूटूथ not connect दिखा रहा है। कॉल भी आप लोग यहाँ पर से नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पर हमने कनेक्ट नहीं किया है अपने फ़ोन के साथ। तो यहाँ पर देख सकते हैं अगर आप लोग मेनू को ओपन करोगे तो यहाँ पर एक शू शू का मोड होगा गाइस, स्टेप्स, इसमें आप लोग स्टेप्स देख पाएंगे। यहाँ पर आप लोगों को स्लीप मोड होगा। उसके बाद यहाँ पर एक आ, ये हार्ट है शायद, हार्ट रेट यहाँ पर Monitor करने के लिए ऑप्शन है। उसके बाद यहाँ पर एक एक्सरसाइज का भी ऑप्शन मिलेगा गाइस, यहाँ पर से आप लोग एक्सरसाइज को कर सकते हो। फ़ोन करने के लिए ऑप्शन है। उसके बाद यहाँ पर एक बीपी चेक करने के लिए भी ऑप्शन है, ब्लड प्रेशर। उसके बाद यहाँ पर एक S P O two check करने के लिए ऑप्शन है और यहाँ पर वेदर भी चेक कर सकते हो अगर आप लोग फ़ोन के साथ कनेक्ट करेंगे तो। और यहाँ पर शायद आप लोगों को मैसेज भी देखने को मिल जाएगा। अगर नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो कैमरा कंट्रोल करने के लिए ऑप्शन है, म्यूजिक कंट्रोलर है। अगर आप लोग इसको क्लिक करोगे तो यहाँ पर शायद ये ब्रीथिंग का यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा। उसके बाद यहाँ पर अलार्म का ऑप्शन है, स्टॉप वॉच है।
नीचे अगर जाएंगे तो यहाँ पर फ्लैश लाइट भी देखने को मिलेगा, जिसमें आपका जो डिस्प्ले हो ब्राइट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर सेटिंग्स है, सेटिंग्स में देख सकते हैं ब्राइटनेस कम ज़्यादा करने के लिए, phone call, clear dial, vibration on off, do not disturb है, थिएटर मोड है। अगर आप लोग थिएटर मोड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोग वीडियोस भी देख पाएंगे। डायल स्विच है, देख सकते हैं थिएटर मोड ऑन हो गया है तो यहाँ पर जो हमारा डिस्प्ले है वो बहुत ही कम हो गया है। रीसेट कर सकते हैं, पावर ऑफ कर सकते हैं। क्यूआर कोड भी आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगा, फ़ोन के साथ कनेक्ट करने के लिए क्यूआर कोड चाहिए होगा। उसके बाद अगर इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर से आप लोग वॉलपेपर को चेंज करवाएंगे। तो देख सकते हैं बहुत सारे यहाँ पर फीचर दिए गए हैं। अगर आप लोग अपने इस वॉच को जो है फ़ोन के साथ कनेक्ट करेंगे तो और भी फीचर्स को जो आप लोग इसमें यूज़ कर पाएंगे। देख सकते हैं फ़ोन में जैसे ऊपर से स्क्रॉल डाउन करते हैं वैसे आप लोग यहाँ पर से भी कर सकते हो। यहाँ पर ब्राइटनेस को कम ज़्यादा कर सकते हो, देख सकते हैं क्लिक करने से ब्राइटनेस फुल हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर और भी ऑप्शन है, संडे मंडे, यहाँ पर डेट वेट सब देख पाएंगे। तो यही है गाइस पीट्रॉन का स्मार्ट वॉच, ठीक है गाइस, फोर्स एक्स डबल वन। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।